मैं दुआ कर रहा हूँ वाला से के इंट्रेशन फ्लैर्स सौधी रेविया की पाकिस्तान और इंडिया वगारा के लिए भाई अकतिस इस माँ की ना खुले तो बेतर है यानि कि ये साथ में माँ की एकतिस तरीक तक आपके कामे हैं जी तो या इस टाइम तक ना खुले तो बेतर है क्यों अभी मैं आपको मुकमल डेटेल बताता हूँ बिस्मिल्ला रुक्मान रुरहीम अस्सलाम अलाकम सौदी अरफ से लाइफ हुजी आपके साथ मैं आपको दे दूंगा आज की एक अपडेट आपनी एक बाई इंट्रेश्ट फ्रैट्स के मतलक एक मेरे हिसाब से और आप भाईू के हिसाब से भी होगी मैं आपको डेफिन हो जाए कि सी बंदे को जो पाकिस्तान में और यडिया में नेपाल में आपको पता है जी बेखर में बलता हूँ लाइड बाई हों ग satisf control उपन हो औरुकाहरइब आपको पतार ही दूसरे म değild तरी ग्यारék थे shimmer निक्त 17 रिकाम में बढ़ा दिये गये थे शहासर्मां के तरफ है अकतिस तरीक तक इकाम में बढ़ा दिये गए थे जी ये तो कनफर्म है जी अभी होगा क्या अभी इद आ गी है जी आपको पता है फ्लैट्स तो इद से पहले मैं आपको एक वीडियो में पहले ही बता चुका हूँ तो ये तो बाइ साथी गौर्णमेंट को पता है ना लेकिन मेरे इसाब से मैंने बोला था लेकिन अभी इद तक नहीं बहाल हो रही है तो इद के बाद हो सकता है बहाल हो जाएं तो इद के बाद होगा क्या अभी आपको मैं चीज यहां पर अच्छा समझाने की कोशिश करता हूँ आपको इद आगे जी बीस तरीकी ठीक है एकिस बाइस तेइस चौबिस पच्छीस तक की चुटी चल रखी है अतवार वाले दिन तक की तमाम तर सरकारी अधारे को अच्छा एरपोर्ट के मतलब मैं मानता हूँ को आपको इन एरपोर्ट वालों को वो तो चलते रहत हैं लेकिन अमला वगारे बदलता रहता है लेकिन फिर भी वहां पर भी छूटियों का इलान किये जाता है जैसा कि जो आम मजदूर वगारे उच्छिकों में काम करते हैं उनको चार चुटी की जा रखी हैं तो उनको भी चार तो लाजम होगी तो यह तमामतर सरकारी अधा वगारे उनको चार चुटीले काम होगा अमला तो चलता रहता है लेकिन फ्रूट오 बू कर देता है तो चार दिन बाद पांच दिन बागा छे दिन बाद, साथ दिन बाद सउती रेविया अपनी इंटरेश्म फ्लैटस ओपन कर देता है। बीस की इद होगी कि पच्शिस को चलो खाड़ दिन बाद ही बोल देते हैं कि फ्लैटस ओपन होगी हैं अगर हो गई तो क्या बनेगा बनेगा कि आप भाई अभी सोचिए पाकिस्तान से आप सौधी ने भी आएंगे आपका अकतिस इस मां की अकतिस तरीक तक एकामा है आपके पास दिन कितने बचेंगे चार से पांच या छे दिन बस एक दिन तो ऐसे जाएगा ना वो फ्राइस ओपन होगी है आपको पता चला पांच दिन यह चार दिन बचेंगे पीछे तो पांच चार दिन में आप भाई फिर दौल लगाएंगे कि अभी मैं किसी तरीक से टिकल ले लूँँ अगर आपने दोनों खुराक वैक्सिन की ले ली हैं चाहिना की भी आपको दोनों खुराक अगर मिल गी है तब भी आपन के मतलग आपको आगई है पता है पहले सही तो फिर टिक्टों वालों को जो रेट है वो असमानों से बाते करेंगे और आपके पास दिन भी कम होंगे आप सौदी अर्बिया आने की पूरी कोशिश करेंगे अभी इसके मतलग मेरा ये मानना है मैं जो अपनी रहे दे रहा भी फ्लाइट ओपन नहीं होनी चाहिए आप भाई पहले पथे होगे हैं जी मेरे भाई अगत 30 तरीक के बाद यानि के 30 के बाद 2 तरीक 4 तरीक 5 तरीक 10 तरीक तक बहाल हो जाए उससे होगा क्या सौधी गॉर्मिट आपके इकाम में फिर से बढ़ाएगी जी मेरे भाई अगर पहले दो दूसरे मां से लेकर 5-7 मां की 30 तरीक तक बढ़ा सकते हैं भाई तो फिर 15-20 दिन य एकमा बढ़ाने में उनको कोई मुश्कल नहीं होगी सौधी गॉर्मिट आपके इकाम में भी मजीद 15-20 दिन या एकमा के लिए बढ़ा देगी और अगर 5-7 दिन दस दिन में यानि के 5-7 तरीक 10 तरीक 8 में मां की फ्लैट्स ओपन हो जाती है तो पिर आपके पास टाइंग काफी होगा आप उससे 10 दिन बाद की 15 दिन बाद की टिकल लेंगे अपनी वैक्सीन के मतलग जो शरायत होगी वह तमाम तर ओके करेंगे टिकल लेकर सौधी रेविय में अराम से आ सकेंगे अगर खुलगी भाई 25-25 को या 26 को तो फिर धोड़े हैं जिसकी दोड़ यतनी उ सौधी रेविय में आएगा ये मैं एक बात सोच रहा है था मैंने बुला भाई को साथ भी शेयर करूं मजीद आप भाई भी मुझे कमिट में इसके मतलग अपनी रहे जरूर दीएगा